ये कर लिया था। ये बताइए अब आप क्वेश्चन, अरे यार होमवर्क भी डाल दिया था मैंने, नहीं डाला था, छोड़िए। कहाँ तक क्वेश्चन कर लिया था लास्ट क्लास में हमने? ये कर लिया था ना भैया। ये आपका कुछ फॉर्मूला था लेवल ऑफ इन्वेंट्री, ध्यान दीजिए लेवल ऑफ इन्वेंट्री क्या था सर? लेवल ऑफ इन्वेंट्री में रिकॉर्ड आपका रीऑर्डर लेवल, रीऑर्डर लेवल क्या था? Maximum into maximum. Reorder quantity क्या होता है बताओ फटाफट, रीऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है? हाँ जी, रीऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है बताइए। यार ब्लर आ रही है वीडियो से, ये बताइए रीऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है, बताइए फटाफट जितने बच्चे लाइव में हैं। रीऑर्डर क्वांटिटी बता दो भाई साहब। अच्छा चैट तो दिख ही नहीं रहा था, बच्चों ने बता दिया। इंटर बिजनेस का भी बता दे, बता देंगे, बता देंगे, बता देंगे सर। ईओक्यू का दूसरा नाम है रीऑर्डर क्वांटिटी, ठीक है। इसके बाद क्या बोला है? मिनिमम लेवल। मिनिमम लेवल का फॉर्मूला क्या है? R O L minus average normal minus average, और सॉरी इनटू में एवरेज या नॉर्मल। अगर नॉर्मल और एवरेज दोनों ही पता हो तो किसको प्रायोरिटी दोगे आप, एवरेज को या नॉर्मल को? नॉर्मल को सर प्रायोरिटी देंगे इस केस में। मैक्सिमम लेवल क्या कहता है? Maximum R O L R O Q minus में maximum use minimum use. Average level क्या कहता है? Maximum level plus minimum level divide by two. इसका एक और फॉर्मूला है minimum level plus one by two E O Q. दोनों से आंसर क्या आएँगे? सेम आएँगे या अलग अलग आएँगे? सर दोनों से आंसर बिल्कुल अलग अलग आएगा। इस बेस पे हमने क्या करा था, एक छोटा सा क्वेश्चन ये आपको होमवर्क में दिया गया है। अब बताइए कितने बच्चों ने कर लिया। और एक क्वेश्चन आपके सामने ये पूरे क्लास में ही करा था हमने, जिसके अंदर आपको समझाया भी गया और कराया भी गया। इसके बाद ये क्वेश्चंस भी आपको दिया गया सर, किसमें सर? होमवर्क में। कितने बच्चों ने यहाँ पे भी कर लिया था ना, शायद एक्स का यहाँ निकाला था बैट। ये बताइए सभी का हो गया क्वेश्चन पांच हो गया। अब आ जाते हैं सर ये होमवर्क में नहीं दिया क्योंकि कुछ लिखा नहीं है। ये क्वेश्चन होमवर्क में दिया, बताइए कितने बच्चों का डाउट, कितने बच्चों ने कर लिया। क्वेश्चन नंबर सेवन सभी का हो गया, बता दीजिए फटाफट, डाउट बताते जाइए। क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया क्या? यस। क्वेश्चन नंबर एट हो गया हर स्टूडेंट का। क्वेश्चन एट क्वेश्चन नाइन, भाई कितने बच्चों ने होमवर्क कराई, सच सच बता दो ईमानदारी से। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन हो गया बताइए। क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया क्या भाई, बता दो क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। मेरे पास शायद चैट स्क्रॉल नहीं हो रहा क्या? Done done done, no sir इसमें एक पॉइंट रह गया है। आफरीन क्या रह गया है? कौन चार्ज पे लगा दे, मेरे पास चैट दिख नहीं रहा, चैट ऑटोमेटिक नहीं हो रहा स्क्रॉल, क्या चक्कर है? नाइन करा दो, नो सर, चलो नाइन करते हैं, पढ़ लेते हैं नाइन क्या कहता है। ठीक है, बच्चे कह रहे हैं सर नाइन करा दो, नाइन नहीं करा है तो नाइन पढ़ लेते हैं और फिर करते हैं। चलिए सर समझ लेते हैं, अगर समझ में आ गया तो ठीक, नहीं तो आगे बढ़ेंगे। कहता है company manufacture a product having monthly demand 2000 unit. अब बताओ आप, बड़ी सीधी सी बात है, मंथली डिमांड कितनी है? मंथली डिमांड कितना है सर? 2000 यूनिट, ठीक है। For one unit finish product 2 KG, कहता है 2000 यूनिट है, ध्यान देना ये यूनिट बात कर रहा है। तो ईयरली डिमांड अगर हम 12 से इंटू करें तो सर पूरे साल में हमें 24,000 क्या जरूरत पड़ेगा सर, यूनिट की जरूरत पड़ेगी। और कहता है एक यूनिट बनाने के लिए हमें 2 किलो सामान लगता है। तो अगर मंथ, अगर हम yearly annual demand, annual demand अगर हम केजी में जाएँ तो भैया केजी में लगेगा कितना, 24,000 इंटू में 48,000 केजी, कितने लगेंगे 48,000 केजी। सर प्रोडक्ट 2 केजी समझ नहीं आया क्या है। 2 केजी मतलब कहता है अब एक यूनिट बना रहे हैं, जैसे मान लो यूनिट की बात करें कि एक ये सामान बन रहा है तो इसका एक सामान बनने में एक ही चीज थोड़ी ना लगा है, यहाँ पे मान लेते हैं कि दो तरीके के कंपोनेंट लग गया है, तो इसलिए वहाँ पे ना एक यूनिट को बनाने में यहाँ पे कितने लग गए, दो किलो सामान लगे हैं। यूनिट एक डिफरेंट थिंग है, यूनिट तो बन के माल तैयार हो गया और उसमें सामान जो लगा वो अलग हो सकता है केजी। जैसे फॉर एग्जांपल अब मान के चलो आ, दो किलो का केक लेके आते हैं, तो आप जब दो किलो का केक खरीद के लाए हो तो केक कितने लाए हो, एक ही केक लेके आए हो आप, तो यूनिट कितने गए वन, लेकिन उसमें material कितने किलो लग गए, दो किलो लग गए। तो अगर आप दो केक लेके आते हो सेम तो material कितने लग जाएँगे आपके, चार किलो। तो सेम ऐसा ही बोला गया मंथली डिमांड भैया इतने यूनिट है लेकिन एक को बनाने में दो, तो किलो के हिसाब से अड़तालीस हजार किलो लगेंगे। Particular of raw material item needed, the purchase price of the raw material यहाँ पे केजी के हिसाब से दे रखा है, तो हमें केजी में लेके चलना चाहिए, आपकी इच्छा है कैसे भी लेके चलो कि भैया बीस रुपए केजी है, और द ऑर्डरिंग कॉस्ट एक सौ बीस रुपए पर ऑर्डर, ठीक है, होल्डिंग कॉस्ट टेन परसेंट दे रखा है, calculate economic order quantity, annual cost purchase and storage. Storage मतलब क्या हो गया sir, annual cost purchase storage of raw material at that quantity. मतलब भैया एक तो एनुअल कॉस्ट बता दो खरीदने का, और स्टोरेज का मतलब रखने का कितना खर्चा हो रहा है, लाने का नहीं, दो चीजें बताना है। तो ईओक्यू निकालें यहाँ पे, तो सबसे पहले अगर मैं ऑर्डरिंग कॉस्ट लिखूं यहाँ तो ये ऑर्डरिंग कॉस्ट एक सौ बीस है। अगर मैं आपको सी बताऊँ तो सी क्या बोलता है सर, जितना भी ये बीस रुपए का आपका कितने परसेंट होगा, दस परसेंट, तो दो रुपए हो गया। बीस रुपए का दस परसेंट निकालोगे ना तो दैट इज दो रुपए। ईओक्यू क्या हो जाएगा आपका, EOQ is equal to two, annual demand कितना है, अब आप यूनिट मत लो केजी ले लो क्योंकि सब कुछ केजी में चला रहे हैं, और इनटू में ऑर्डरिंग कॉस्ट कितने हैं एक सौ बीस डिवाइडेड बाय कितने लिखोगे दो का अंडर रूट, बताओ क्या आया, बताओ क्या आया, चौबीस सौ। कितने आ गए, चौबीस सौ यूनिट क्या आ गया ईओक्यू। तो पहला क्वेश्चन डन, चौबीस सौ, इसमें आंसर लगाए ये आ तो गया, पहला आंसर आ गया क्या, चौबीस सौ केजी, केजी में है ये, ठीक है। तो हमने तो सब कुछ केजी में लिया तो ये भी लिख दो केजी। पहले आंसर में किसी को डाउट क्लियर। अगला कहता है एनुअल कॉस्ट बताओ सर, तो एनुअल कॉस्ट कितना होगा, इधर बता देते हैं एनुअल कॉस्ट। तो साहब एनुअल कॉस्ट जो होगा वो होगा एनुअल कॉस्ट, एनुअल कॉस्ट कितना होगा सर, कितना होगा बता दो एनुअल कॉस्ट। तो एनुअल कॉस्ट होने वाला है अड़तालीस, अड़तालीस हजार, ठीक है। और यहाँ पे पता नहीं कैसे लिख दिया इसने, अड़तालीस हजार किलो, और एक किलो कितने का है, बीस का पॉइंट नंबर टू का क्या बताया इन्होंने? Annual cost of purchasing and storage cost of raw material at that quantity, किसमें material एट दैट क्वांटिटी के बेसिस पे, क्वांटिटी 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 यूनिट छोड़ो, ये हो गया आपका परचेज कॉस्ट। यहाँ पे आंसर पता नहीं कैसे लिखा हुआ है। परचेज कॉस्ट कितना होगा सर? अड़तालीस हजार इंटू में बीस, सर नौ लाख साठ हजार। ऑर्डरिंग कॉस्ट कितना होगा बताओ? आपको पता है कि आपको चाहिए कितने, अड़तालीस हजार, और कितने चक्कर लगाओगे? चौबीस सौ एक बार में लेके आओगे, तो अड़तालीस हजार डिवाइडेड बाय चौबीस सौ, तो आपके चक्कर कितने लगेंगे? सॉरी बीस, और बीस इंटू एक सौ बीस, तो ये ऑर्डरिंग भी निकाल देता हूँ। चलो मैं वैसे पूछा नहीं, हालाँकि ये भी निकाल देता हूँ। ये चौबीस सौ खर्चा आएगा। सर कैरिंग कॉस्ट क्या होगा सर? कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला होता है E O Q, E O Q divided by क्या होता है, डिवाइडेड बाय टू इंटू में जो सी है। तो ई ओ क्यू कितना था सर? इसको थोड़ा छोटा करते हैं। ई ओ क्यू क्या है हमारा? चौबीस सौ डिवाइडेड बाय टू इंटू में टू, तो कितने हो गए? चौबीस सौ। तो यहाँ पे आंसर में शायद यहाँ पे या तो एनुअल कॉस्ट की जगह पे ये ऑर्डर कॉस्ट होगा, ये गलती हो गया होगा, तो कोई बात नहीं, इसलिए चौबीस सौ ये और चौबीस सौ ये, तो टोटल कितना हो गया ये अड़तालीस सौ। दैट्स वाई यहाँ पे आंसर में अड़तालीस सौ, यहाँ पे एनुअल कॉस्ट नहीं होगा। तो मैंने सारी चीजें निकाल दी वैसे सर, ई ओ क्यू भी निकाल दिया, स्टॉक material का प्राइस भी निकाल दिया, ऑर्डरिंग कॉस्ट भी निकाल दिया, और साथ के साथ कैरिंग कॉस्ट भी निकाल दिया। बताओ किसी बच्चे को अब भी डाउट? ये चैट स्क्रॉल नहीं हो रहा। किसी स्टूडेंट को अब भी डाउट बताइए। किसी स्टूडेंट को अब भी डाउट? क्लियर?